जैपुर से चुनाव जड़ने का आप सब दिया हैं पार्टी ने, तो मैं आप सभी से, आप सभी के द्वारा हमारे मत्री जी को संकल्ब लेके आश्वासन आप सभी दीजिए कि मुझे आप विधात सबातक हो जाएंगे मत्री जी का आश्रवात रहा है, मेरी लोकसमा में पाच हजार करोर से जाड़ा सड़को पुरा जाएंगे पुरा जाएंगे दिशाएंगे मत्री जी के द्वारा मेरे शेत्री में उन्होंने मुझे सवाय मादूपूर और रातसमत में दोनों में उनका आश्रवात रहा है और वहां की जंता सिवा करने का मुझे अफसर मिला आज मैं आप सभी से धर्यवा देती हूँ कि आपने सभी है यहां पर भगार भगार यह चलातर है वहन गार अीमेर भग्णिवार सभी को में द्रीवा देती हूँ कि इतना प Tam किया इतना भग हमारे जो था उसके धन्यवाद अपने जाना समय नहीं नहीं कि मैं मंत्री जी को आमत्रिद करूगी कि मंत्री जी आप बढाएं और आपके आशिर वचित से हम सभी को संपोदें करूए अपने लोग प्रे उम्मिद्वार अधिरने दियार को मारे जी मांच कर उपस्ति सभी भानुवा और उपस्ति सभी भाईयों करता हूँ अगर आपके जीवन में कोई समस्या है कोई प्रश्ण है तो निश्चित रुप से उससे आपको अच्छे प्रकार से अशिरवाद के साथ प्रश्ण अशिरवाद के साथ आपका जीवन यशश्वी होगा इसा ऐसा अशिरवाद वो हम सब को दे ऐसी उनकी चर्णों में प्रार्चला कहता हूँ मैं आज दिन भर राजस्थां की चुनाव सभा में राजस्थां के अने क्षेतर में जाने का मुझे भूका मिला तो यह बहुत खुशी है कि जिस प्रकार का उठ्वा मैंने लोगों के लेवार से देखा उस बात से मुझे पुरा विश्वास हुआ है तो दिया कुमारी जी तो हंडर्ट परसें जित्ते वाली है तो राजस्थां में भार्तिय जनता पार्टी को अपने ताकत पर मुभूमत मिलेगा यह मेरा विश बैन और भाईयों हमारे देश को स्वाधित्ता उनीस सो सहितालिस में मिली तब मात्मा गांधी जी के लेकृतों में कामरेस ने बहुत बड़ा अंदोलन किया हमारे करांती कारक और देश वक्तों ने भी उस समय कुर्बानी दी उन्होंने भी करांती के मार्ग से अपने जिवन को लवचार कर दिया उन्नीस सो सहितालिस में उन्पतंद्र भारत के मागरिक पर हैं यहारे स्वाधित्ता को 75 सा पूरे कर रहे हैं अमरुत महप्सों मना रहे हैं और इस 75 साल के कियास में इस देश को उसके विकास के बारे में अनेक आश्वासर हमें मिलते रहे हैं आपको पता होगा कि सेटालिस में स्वाधिन्ता मिलने के बाद पंडि जवारला लेनु देश के पहले प्रदान मुंत्र बावे 75 साल में से 60 साल कांगरेस को शासन करने का मोटना मिला इंदिरा गांधी पृदान मंत्री बनी और राजियो गांधी पृदान मंत्री बने फिर सोनिया गांधी जी का राजा अब राहुल गांधी आये है कोंग्रेस थे बहुत वादय किये थे घड़ी मिटाने किरी किसकी घड़ी मिटी है आमादमी की घड़ी नहीं मिटी पर कॉंग्रेस के नेताओं की और कार्यकर्दव कि घड़ी ज़हब ही reminds कॉंग्रेस पार्टी ने समाजबादी विचारों के अधार पर हम इस देश के तक्दीर को मविश्य को बजलने का आश्वासन भारत की जन्ता कुदिया उसके बाद में समाजबादी पार्टी का निर्माडवाई डॉक्टर राम अलोर रोया जी उसके नेता थे जोर्ठनांडिस, मदुलिमे, मदुदंडवते, नागरगोरे, ऐसे इंगोशी, ऐसे अनेयक लोगों ने समाजबादी विचार का भी प्रचार की उस समय राजस्थान में एक स्वतंत्र पार्टी भी तैयार हुई थी राजस्थाव और गुज्राप पे स्वतंत्र पार्टी ने पुन जीवादी अर्थेव्यस्ता का समत्र किया पर आज 75 साल के बाद हम ऐसे मुकाम पर पहुचे हैं कि अभी भी हमको बहुत कुछ करने की अवशक्ता है भारत तो विष्व गुरु बनाना है हमारा देश में वर्ड में अब पाच्वाए नंबर पर हमारा आर्थिक भूश्ट्री से पाच्वा नंबर आता है अब प्रदान मंत्री जी ने का कि हम तीस्ते लिपनेंगे हमार्ट मंदिर्वर्वारत प्रेंगे आफ्पन निर्वर्ता का मतलब यही है यह हमारा जो भी कुछ इंपोर्ट हो रहा वो कम होगा हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा गाव गरीब बैजदुल किसान का कल्याड होगा सुखी सम्रुद्ध संपन्न देश दिर्माड होगा और दुनिया की पहले नंबर की आर्थी ता उटे माहर्थिक माशत्ती बनाना चाहते है क्या हमारे देश को इतिहास सुष्क्रुटि और विरासत के आधार पर आज हमारा आयरवेद हो योग विज्ञान हो हमारा विशेश हुप से हमारी सुव्ष्क्रुटि और वारा इतिहास हो इसके प्रती पुरे विदेशों में बहुत बड़ी चर्चा है लोग उसका अनुदरण कर रहे हैं जब यूनों ने योग दे की शुरुवात की तो दुनिया के करोड़ों लोग योगा सेंद करने लगे लगे मैं मुझे दुनिया गुमने का मूब का मिला है जगह जगह पर भारती असंदीत हो भारती संस्कुरूत हो हमारा इतिहास हो हमारी विरासत हो इसके आदार पर उसके अध्यान करने वाले अनेक लोग हैं आपको आश्यर होगा कि जर्मनी ने आयूर्वेट में हमारे सी ज़्या हमारा योग विख्यान दुनिया के आकर्शन का केंद्र बना हुआ है और आज यह सब बाते देखते हुए मुझे स्वामी विवेक आनंजी की याद आ रही है आपको याद होगा कि स्वामी विवेक आनंजी ने शिकागों के संबहलन में हिंदू धर्म का प्रदित्व करते समय एक प्रसिद्य भाशन किया उन्हें अपने पहले वाक्य में कहा था भाईयों और पहलों जैसे दो शब्द उन्हें कि हैं वैसे इतनी टालिया गुलने लगी कि तीन चार मिनीट वो बोल नहीं पाए इतने लोगों में कुशी की तब विवेकानन जी ने बविश्यवान और विश्यवाने मैं फिर से आपको याद कर रहा हूँ विवेकानन जी ने कहा था कि अट्रावी सदी जो थी वह मुगल सर्तनत की सदी थी जो वनीश्यवी सदी आई तो अंग्रजय का यूनियन जैक सब तरप लहरा रहा था और वीश्यवी सदी जब आई तो अमेरिका ए और विवेकानन जी ने आगे कहा कि जो 21 सदी आएगी वह हिंदुस्तान की आएगी भारत की आएगी जब जब भी मैं तो कोई इतना विद्वान नहीं हूँ कि मैं कुछ कह सकता हूं बोल सकता हूं पर मई जब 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 अभी विदेशों में ज्यादा लोग मुझे सुनते हैं कि टेक्निलोगी के कारण अमरीका में यूरोपीयन कंट्री में तो यूत्यूब से मुझे तीर लाट रुपए मेंना बेते हैं हर भाष्ण यूट्यूब वाले ढाल देते हैं। और बात तो मैं वही करता है। मैं दो बात है क्योंकि आप प्रभुद्य समाज के पर्तिजित्यों हैं। दो बात हैं इंपोर्टेंट हैं। कि innovation, entrepreneurship, science, technology, research, skill and successful practices, we name it as knowledge. हम उसको ज्यान कहते हैं। और knowledge क्या पुपासग है। knowledge यह सबसे बड़ी power है, सबसे बड़ी शक्ती है। और इसलिए conversion of knowledge into wealth हमारा भविश्य है। और दूसरी बात, जो मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ, कि no person is waste and no material is waste. It is depending upon the appropriate technology, it is depending upon the appropriate vision of the leadership, that you can convert waste into wealth. आप दो बाते जिरूर रियादर किये। मैं लागपूर का सावसेड हूँ, आठ साल पहले मैंने तय किया कि शेहर का toilet का पानी बेचता है। टाइलेट का पानी कोई खरी सकता है। सब लोगों ने मुझे बूठोबे निकाला। मैंने का नहीं हो सकता है। और मुझे आज खुशी हो रही आपको बताते सबाय है। कि हम लोग साथ साल से नाकपूर शेहर का toilet का पानी शुद्ध करके महाराष्ट्रा गवर्मेंट के पोराणी और खापर खेडा दो पावर को देते हैं। जिससे हमको 300 क्रोड रुपे साल करें। मैं तो लोगों को कहता हूं कि इस देश में पैसों की कभी नहीं है। आप कहीं में जाए हित्वस्तान में। मैं कभी लोगों से जूट बाते नहीं करता हूं। जो बोलता हूं, वह ही कहता हूं। और जो कहता हूं, वह ही करता हूं। लोगों को विश्वास नहीं था कि दिल्ली से जैपुर दो गंटे में जाएगे। लोगों को विश्वास नहीं था कि दिल्ली के डेराणुन दो गंटे में जाएंगे, दिल्ली से हरिद्वार देड़ गंटे में जाएंगे, दिल्ली से चंदी के दाई गंटे में जाएंगे, दिल्ली से स्रीनगर आठ गंटे में जाएंगे, कट्रा छे गंटे में जाएंगे अब चेन्ने से भेंगलोर नौ गंटे लगते थे अब दो गंटे में जाएंगे और मैसूर से भेंगलोर ये साड़े तीन गंटे लगते थे अब एक गंटे में लोग जा रहे हैं कि मैं आपको एक बाता है कि हमारे देश में काम करने वालों की कमी नहीं है हमारे देश में इमांदारी से देश के लिए और समाज के लिए काम करने है कि आपी kh बं नहीं से अभरत्य जयरतां पारटी में जबाए तो आ हमारे विचाइड़ा का devant पर हमने यह खा कि politics is a instrument of socio-economic report सामाजिक आर्थिक परिवर्तन का प्रभारी उपकरन राजनीती है और राजनीती का मतलब केवल सत्ता कारण नहीं है राजनीती का मतलब है राष्ट्र कारण, समाज कारण और विकास कारण Politics for development, Politics for progress पंडित दिन्ड्या लुफादाइजी ने जिस विचारधारा को अनको दिया है विचारधारा उनका सामाजिक, अर्थिक सिंतनक अंचो 2 दे के रूफ में पसित तथे दिन्ड्या लुफाद्या ऑग उन्होंने कहा कि समाज के जो शोशी थे पीडी थे दली थे जो सामाजी घर्तिक सेक्षनिक दुष्टी से पिछड़े हुए है जिनके पास रहने के लिए मकान नहीं है खाने के लिए रोटी नहीं है शरीर प्रकपडा नहीं है उस धरीतिर नारायन को हम भगवाल माले और उसकी निरबतर सेवा करते रहे और जिस दिन उस वेक्ति को रो करी भालतिय जलतावपा कि की विचारदाना है हमारी पार्टी कालेकरताओं की पार्टी ही यह मा बेटों की और प्तापुतर की पार्टी नहीं है यहां भाल मंत्री के पेट नहीं निकलता यहां MLA के पेट से MLA निकलता नहीं एंपी के पेट से M Armenia भाल करते मैं भीज में राजयस्तान के बिलाढसबा में आया थो शह ँंदिन साथ पहले हिं तो उस समय स्पीकर صاحब मुले बुलाय था हुआ है से राजजिते में में रहाय है। नगर्षे वह इसले रुखिए कि वह एमेले बना असले धु किया है कि वह सामसत्त नहीं बना जो एमेले और इसले रुखिए को मंत्री नहीं मंत्री इसले दुखिए कि उसको अच्छाоме ni नहीं मिला जिसको अच्छा डिपार्टमेंट नहीं मिला तो इसको मिलने के बाद कहता है कि मैं मुख्यमंत्री कैसे बनागा अब जो मुख्यमंत्री है वो भी दुखिया हो बोलता है कब रहेंगे और कब जाएंगे परोसा है मैं बजाक में कहा था कि राजदीती अत्रुप्त आत्माओं का महसागत है भारत्मत्री आपर एक इसी नहीं है हम लोग राजदीती में सथा आशिर करने के लिए है सुंदर सिंग मन्दारी जी ने अपनी अपना जीवन भारतिया जनता पार्ट्य भारतिया जनसंग को दिया संग और भारतीय जन संग के अनेक कार्यकरता हो ने अपने जीवनको इस देश के लिए समाज के बिइस समर्पित किया उसकी पार्षुभां मी भारटे जरता मालते हैं सबigorत कि कि वैवेल को एवेले और एंपी बनानी के लिए हैं हम इस देश को अपनी मात्र हुभी मानते हैं, मदर लाइंड मानते हैं, राश्रवात, यह हमारा उद्धिष्ट है, हमारा चिंटन है, हमारा आत्म है, good governance and development, सुशासन और विकास हमारा मिशन है, और पंडी तिंडाल उपाध्याजी ने बतावा सामाजिक आर्थिक चिंटन अ हमारा मकसद नहीं है, समाज बजलना हमारा मकसद है, और हम बजल सकते हैं, हमारे पास सब कुछ है, जो 75 साल में साथ साल कॉंग्रेस पार्टी को मिले, देश का विकास नहीं है, अटल भिहारी बाचपई और मोदी जी के नेत्रुतों में जो हमारी सरकारे आई, हमने जितना काम किया है, जो कांग्रेस वाले साथ साल में नहीं कर सकते हैं, वो काम हमने 10-15 साल में करें हैं, मुंबई में मंतरी था, महाराष्टों ने, युवा था, मैंने मुंबई में पंच्पर उड्डान पूल बनाया, वरली बांदरा सीलिंग प्रोजेक्ट बनाया, आप कभी ग मैं नहीं का, आक्राव जी मेरे पास पैसे की कमी नहीं है, मैं यह मानता हूँ कि, if there is a will, there is a way, and if there is no will, there is only survey, discussion, seminar, committee, subcommittee and business, अप्राव जी हसने नहीं, और आज भी मैं बताता हूँ, मैं लाखोर करोन के काम करता हूँ, अभी मुंबई स्टॉक एक्षिंग में नहीं अपना अपने परिवार के साथ गोवा में गया था, मुझे तुरन चेर्मन का पहले दिन फोड़ आया, कि साथ गड़बर हो गई, मैं बना, क्या हुआ, मुझे पहले दिन, साथ गंटे में, सेवन टाइम्स, बांड इशू, ओवर सब्क्राइब हुआ, पैसा ही आ रहा है, मुझे और क्या करना चाहिए, मुझे आप जल्दी मुंबही आये, और इसको बांड इशू को लोरुस करिए, मुझे याद है, मैं जैपूर के वसंदराजी मुख्यमंत्री थी, जैपूर के वीगरोड का काम बंग पड़ा था, ये रोड नहीं होगा अगर क्या अधिकारियों ने ये वसंदराजी को बता दिया तो गवर्मेंट के एरपोर्ट पर मैं चीफ शेकेट्री और सब लोगों को लेकर वसंदराजी के साथ बैटा था, तो सब ने का ये नहीं होगा, मैं आला तुम छोड़ दो, मेरे पास दे दो, जो नहीं होगा, वो होने वाला काम नहीं कर दो आज मैं हुआई जास से उपर से देख रहा था, जैपूर का रिंग रोड कभी अच्छा प्राइब, इच्छा शिक्ति जाई, मोदी जी के देख्रुत में हिंदुस्तान को, हमको विश्व गुरू बनाना है, नंबर एक की आर्थिक शक्ती बनाना है, गाव धरीद इच्छ पूर किसान का कल्यांग करना है, एक्सपोर्ट को बनाना है, इंपोर्ड को कंड करना है, और रोजगार की निर्मिती करके हमें सुखी समुद्ध और संपन्न देश है, मैं ट्रांसपोर्ट का मंत्री होते, मैं पास साल पहले कहता था, इलेक्ट्रिक पर बस चलेग इलेक्ट्रिक पर स्कूटर चलेगी, इलेक्ट्रिक पर कार चलेगी, मेरे डिपार्टमेंट में एक, वो लोग हसते थे, मुझे पत्रकार सवाल पूछते थे, कि इलेक्ट्रिक गाड़ी रास्ते में बंद हुई तो क्या धकलना पड़ेगा, अब किसी की गाड़ी बनने प अब किसान बायो सी एंजी बायो इलेंजी बनाने लगा जो परली से प्रदूशन हो रहा है 180 प्रदेश में परली से सीएंजी और इनेजी बनाने का क्राम दोशन है मेरे पास एक टोयटो की गाड़ी है इनोवा जरूर देखने के लिए इधेनौल मके से बनता है और वो गाड़ी 100 परसंट इधेनौल पर चलती है और उसमें से 60 परसंट बिजली तयार करती है और 40 परसंट इतिनाल पर चलती है पेट्रोल का रेट 25 रूपए लीटर इतना कम आएगा ऐसा आवरेज में और प्रदूशन चुन लिए मेरे बास हग्रोजन की गाड़ी है लोगो दिये सम्मोन एक बार मेरे पत्ती ने मुझे पूछा कि तुम कहते हो कि पानी से अड्रोजन त्यारोदार गाड़ी चलेगी तेरा ही विश्वास नहीं बढ़ता तो लोगोगोट ऐसे बढ़ता है मुझे ट्रोयटो कंपनी के चेर्मन विकरम किलोसकर को फून किया कि मुझे अंड्रोजन की गाड़ी चाहिए मुझे 2,000,000 बोले क्यों मेरी पत्नी मेरे बातों पर विश्वास दे रही है आज दिल्ली में मेरे पास हड्रोजन की कार प्रसीडिस से में अच्छी है ना दुआ निकलता है ना पानी निकलता है यह देश बदल सकता है यह धेश आप बदल सकते अजिवाइक दिल्ली से जैपूर इलेक्रिक हाइवे बनाने वाला हूँ तीन बसे जोड़कर इलेक्रिक पर डारेक्ट दो गंटे में दिल्ली से जैपूर हुआई जाज में की एरोस्टे जोड़ी चारपादी नाफ्सा होना जाज मेरी जान से सुधिये कि टीजल बस की तुल्ना में उसका रेट 30% कम होगा पानी पर वाई जाल उज़ार दिया पानी पर इसी राजस्थान में राजना सिंग जी और मैं डिफेंस के अपने प्रमोट रावत साथ सब मिलकर पाकिस्तान की बॉर्डर पर हमने रोड पर हुआई जाए जाए जुतर है सब कुछ हो सकता है मोदी जी और हम सब कुछ कर रहे इसका से हमको नहीं है इसका सिठा भात्य जानता पार्डिकोंने क्यों कहां एक उसका सिठी अगर किसी और थे का है को अधे चूंक कर देने वालë मेरे सानने बेटिवी जनता को'm आप अगर सही वेले नहीं करते हैं आप अगर हमारे सांसुदों को चुन कर नहीं देते दिया कुमार जी सांसुद बन के चुन कर आई अगर हमारे संसे नोब नहीं जिताते, तो मोधी प्रदान मंद्री नहीं बनते, और मोधी जी प्रदान मंद्री नहीं बनते तो मैदी मंद्री केसे बत ev세? जो कुछ चल रहा हुआ आपके कारण ने महाय बाफ सरकार आप इ wypो हो अलाब कडिक! पीज़पी मनिवाता की राजस्थान के विकास के लिए डबल इंजिन चाहिए दिल्ली में मोटी जी के नेतरूतों में इंडिये भारती अजरता पार्टी की सरकार है अब राजस्थान की सरकार को आराम करने दो जो है वह को काम की नहीं है अब राजस्थान में फिर से एक बार जो कीचर फैला हुआ है तो कीचर हटेगा सूरज निकलेगा और भारती जरता पार्टी का कमल प्रिए भारतों को बहुत अच्छे तरीके से समझें अधिया कुमारी के रूप में एक बहुत अच्छी सांसर तो मैंने अभी पूशा उन्डों कि उनके मतदार खेतर में मैंने कितना काम किया आठ देस हजार करूर का किया हुआ है कोई सांसर नहीं है राजस्थान का जो सिर्षाथ हजार करूर से करूं है मैं नहीं बोलता ही मैं यहीं कहता हूँ कि काम भूलने वाला थक जाएगा पर काम करने वाला करूश पहले है अपने अपने मतदार खेतर के लिए पचीज बार मेरे घर के चक्कर काचिए अब हर बार इमान दानी से गरीबों के कांग कैसे होके, गाह गरीब मजदूर किसान को नया कैसे मिलेगा, राज परिवार का परिवार का बैगरोन होने के बार में भी, गरीबों के मंद में महरेवे सव Panther प् jamic रखने वाली हूँ देए। जया तुमारी झी जया हो!! उनमें काम करने की एक्षमता है, आपकी आशा, आकांशा, रपेक्षा पूरी करने की ताकद है, इस मददार क्षेत्र को बदलने की ताकद है, और भारतीय जनता पार्टी की वो उम्मीद्वार के रूप में खड़ी है, मुझे पता है कि उनकी जीत तो बिल्कुल पक्की है. आप उनको आईसा जिताईए, कि जितने उम्मीद्वार खड़े है, उनकी जमारत जप करके उनको जिताईए. प्राईए, कि आप उनकी तुमारी चीए जितने बाइए, लाटिय जनता पार्टी की सरकार लाएए, और राजस्तान को डबल एंजिन के बुलेट ट्रेन से, आईसे रेकार्टूर्ट से ज़ड़ाये, बश्राइब तो अब फिसरी से जैपुर पाउने दो घंटे में हो जागा अब साज ना अब हुआ ुआ यह निया रोण बना रहा हो कि दिसंबर के पहले चैपूर पाउने 2 ठे है ओ अब अराम से जा सकोगे आपके रिंडरोड पर इलेक्ट्रिक हाइवे कर दो सब करने के लिए आपका अशी वाट चाहिए अपका विश्वास चाहिए विन टाकत देगा हमें शक्ति देगा देश के लिए समाज के लिए काम डिने की वीजन देगा और निश्य तुर्फे अमारा देश आत्मंदीर में भारत बनेगा निश्वदुरू बनेगा और दुनिया की नंबर एक की सुपर एकोनोमिक पापर बनेगा यही आशिर्वात जरुष दीजिए दिल्ली में मेरे घर पर एक बहुत बातोपुर्ण विकिंग है एक उत्तरा खंदे खासा हुआ है चालिस मजदूर फसेवें पोशिश करने रात दिन और टेकनोलोजी के एक्सपर्ट वहनों को आट बजे ही मैंने घर पर गुलाया था तो मुझे निकलना है मैं फिर से एक बार आप सब को बहुत बराई देता हूँ पर शुराम जी के चर्णों में वंदन करता हूँ और मेरे साथ जोर से कहिए बारत माता की ये बारत माता की ये अब की बारी अपकी बारी बारत माता की ये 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 बारत माता की जिटने भी लोग हैं पर भाई साब को आधानिय मंत्रीजी पर एक बार आराम से वात अको उसने दीजिए जितने भी कार्य करता बंदू इस मंत्री सबात सबा में है उनसे भी नंबर मी बेदन है कि अपने अपनी से नहीं अकावत खड़े रहें भारत माता की अपकी बारी नेंदर मोधी नितिन कड़करी जी भारत माता की भारत माता की अपकी बारी नेंदर मोधी नितिन कड़करी जी भारत माता की की बारत माता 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 क कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो दो कर द projected दो कर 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 दो झाल झाल